Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, आज का वीडियो एनटीपीसी वाले एस्पायरेंट के लिए है। देखिए, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनका रिवाइज रिजल्ट आने के बाद सिलेक्शन हुआ है, कहीं ना कहीं प्रिपरेशन में थोड़ी सी कमी आपकी रह गई है। तो स्टूडेंट के मन में एक बात और रहती है कि CBT 2 के बाद जो कट ऑफ है वो कितना रह सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी दूंगा। पूरे 21 आरआरबी का जो पोस्ट वाइज कट ऑफ रहा था 2015 में वो कितना रहा था। साथ ही यहाँ पर कुछ लोगों को नहीं पता है कि CBT 2 के बाद जो कट ऑफ आता है उसके बाद भी एक फाइनल कट ऑफ आता है, उसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में जानकारी दूंगा। साथ ही हम लोग बात करेंगे कि इस बार आपका Safe Score क्या रह सकता है। जैसा कि आप लोगों को पता है कि 120 नंबर का आपका Exam होना है, तो उसमें से कितना Safe Score लाके आपका सिलेक्शन यहाँ पर DV के लिए हो सकता है। कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। मेक श्योर कि वीडियो आप एंड तक देखें, तभी आपको सारी चीजें समझ आएंगी। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।
फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बुक के बारे में बताना चाहूंगा। अगर आप एनटीपीसी group d के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं और आप इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं तो ऑलिव बोर्ड की तरफ से आरआरबी NTPC CBT 1 के जितने भी क्वेश्चन हैं उनको प्रैक्टिस टेस्ट की फॉर्म में आपके लिए अवेलेबल कराया गया है। स्पेशल एडिशन है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं। बुक मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसमें बेसिकली आपको देखने को क्या क्या मिलेगा। आरआरबी एनटीपीसी के स्टेज 1 के जितने भी प्रैक्टिस टेस्ट हैं वो आपको मिल जाएंगे। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए बुक बहुत ही यूजफुल है। यहाँ पर आप देख सकते हैं 10 प्रैक्टिस सेट आपको देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा अंदर से अगर मैं आपको दिखाना चाहूँ तो सबसे पहले यहाँ पर आपको Exam के बारे में पूरी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी, जितनी भी आपके एनटीपीसी में पोस्ट है। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन यहाँ पर इन्होंने दी है। उसके साथ साथ यहाँ पर जो है आपको प्रैक्टिस सेट भी देखने को मिलेंगे, ठीक है। और अगर स्टार्टिंग में देखा जाए तो यहाँ पर आपको चैप्टर्स की इन्फॉर्मेशन दी गई है, इसमें मैथमेटिक्स में आपके कौन कौन से टॉपिक है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपके प्रैक्टिस पेपर जो है वो स्टार्ट हो जाते हैं। इस तरह से आपको पूरा इंग्लिश मीडियम में मिलेगा। बहुत ही अच्छी प्रिंटिंग के साथ आपको यहाँ पर एरर फ्री बुक मिल रही है। 10 प्रैक्टिस टेस्ट आपको ऑलिव बोर्ड की तरफ से मिलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर इसके आंसर और उसके बाद डिटेल सॉल्यूशन भी आपको देखने को मिल जाएगा। तो बहुत ही यूजफुल बुक है उन सभी स्टूडेंट के लिए जो इंग्लिश मीडियम से बिलोंग करते हैं और जिनको एनटीपीसी के सभी क्वेश्चन एक ही जगह चाहिए, तो आप ये वाली जो बुक है 10 प्रैक्टिस टेस्ट की ये परचेज कर सकते हैं। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा।
तो फ्रेंड्स, वापस आते हैं अपने टॉपिक पर। देखिए, अगर मैं कट ऑफ की बात करता हूं तो एनटीपीसी में 3 बार आपके कट ऑफ बनते हैं। सबसे पहले आपका जो कट ऑफ बना है वो सीबीटी 1 के लिए बना है, यानी कि सीबीटी 1 आपने दिया, उसके बाद जो कट ऑफ बना और आपका सिलेक्शन CBT 2 के लिए हो गया है। अब यहाँ पर जब आप CBT 2 का Exam देंगे तो उसके बाद भी आपका एक कट ऑफ बनेगा। ये कट ऑफ आपका पोस्ट वाइज बनेगा, एक एक पोस्ट का जो है अलग अलग कट ऑफ आएगा। हालांकि देखिए जो CBT 1 है इसमें आपका कट ऑफ लेवल वाइज आया है। रिवाइज रिजल्ट आने के बाद यहाँ पर एक लेवल में 2 पोस्ट भी हैं, लेकिन CBT 2 का जो कट ऑफ है वो पर्टिकुलर पोस्ट के अकॉर्डिंग आएगा। अब CBT 2 के कट ऑफ के बाद जो है स्टूडेंट को सेलेक्ट किया जाएगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर कुछ पोस्ट में आपका टाइपिंग टेस्ट भी होना है, साइको टेस्ट भी होना है, तो यहाँ पर नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो वैकेंसी से ज़्यादा लिए जाते हैं। I think यहाँ पर 8 गुना जो कैंडिडेट है उनको यहाँ पर CBT 2 के बाद सेलेक्ट किया जाएगा। अब देखिए वो कैंडिडेट जब आगे उसमें टाइपिंग में जाएंगे, साइको में जाएंगे, तो वहां पर क्या होता है, कई बार स्टूडेंट की शॉर्टेज भी हो जाती है, यानी कि जो वैकेंसी है उससे कम भी स्टूडेंट हो जाते हैं और कई बार एक्स्ट्रा भी रह जाते हैं। तो एक फाइनल कट ऑफ आपका बनता है जो DV के लिए कट ऑफ बनता है, ठीक है। देखिए जितनी भी आपकी पोस्ट है टाइपिंग वाली, साइको वाली, उनमें DV के लिए आपका एक कट ऑफ बनता है। इवन जो आपकी नॉन टाइपिंग वाली जो पोस्ट है उसमें भी क्या होगा, जैसे आपका CBT 2 का कट ऑफ बनेगा, CBT 2 में जैसे 8 गुना अभ्यर्थी ले जाएंगे तो उसके बाद क्या होगा, एक फाइनल कट ऑफ आता है, यानी कि एक लास्ट कट ऑफ आता है। अब ये वाला जो कट ऑफ आता है और CBT 2 का जो कट ऑफ होता है इसके बीच में मार्क्स का थोड़ा सा वेरिएशन रहता है। यहाँ पर दो से छः नंबर तक का भी वेरिएशन देखा गया है। तो आज के इस वीडियो में जो मैं आपको कट ऑफ दिखाऊंगा प्रीवियस ईयर का, यानी कि 2015 की जो एनटीपीसी की वैकेंसी है उसका जो मैं कट ऑफ दिखाऊंगा वो DV वाला कट ऑफ आपको मैं दिखाऊंगा, क्योंकि देखिए यहाँ पर कट ऑफ का प्रेडिक्शन करने में नहीं आया हूँ, ना ही ये वीडियो में कट ऑफ के प्रेडिक्शन पर बना रहा हूँ। यहाँ पर मैं आपको प्रीवियस ईयर का DV का कट ऑफ दिखाऊंगा। यहाँ से आप सेफ स्कोर खुद ही निकाल लेंगे, अपने अकॉर्डिंग आप देख लेंगे, क्योंकि देखिए यहाँ पर जो आपका कट ऑफ होता है वो लगभग पांच चीजों पर डिपेंड करता है, किसी एक दो फैक्टर के आधार पर आपका कट ऑफ नहीं बनता है। ये पांच पॉइंट है जिनके आधार पर कट ऑफ बनता है। देखिए आपके जोन में कितनी वैकेंसी है, उन वैकेंसी पर कितने स्टूडेंट ने अप्लाई किया है, उसके बाद अटेंडेंस भी थोड़ा सा मैटर करता है कि कितनी अटेंडेंस आपके जोन में रही है। हालांकि यहाँ पर जो मेन मैटर होता है वो क्वालिटी ऑफ कैंडिडेट्स का होता है कि कैसी क्वालिटी के जो कैंडिडेट है वो आपके जोन में एग्जाम दे रहे हैं। साथ ही नॉर्मलाइजेशन भी एक फैक्टर होता है। हालांकि इस बार बताया जा रहा है कि नॉर्मलाइजेशन को अवॉइड करने की कोशिश की जा रही है, लेकिन फिर भी अगर नॉर्मलाइजेशन होता है तो ये पांच फैक्टर मिलकर आपकी कट ऑफ बनाते हैं। तो देखिए कट ऑफ का प्रिडिक्शन करना तो बिल्कुल सही नहीं है, क्योंकि कोई भी इसका प्रिडिक्शन नहीं करता है। लेकिन प्रीवियस ईयर का मैं आपको फाइनल कट ऑफ यहाँ पर दिखाऊंगा कि DV के लिए किस पोस्ट का कट ऑफ कितना रहा था, उससे आपको आइडिया लग जाएगा कि जिस पोस्ट में आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं वहां पर आपको कितने मार्क्स कम से कम लाने होंगे अपना फाइनल सिलेक्शन लेने के लिए। तो देखिए पूरा डाटा आप लोगों के सामने है। 2015 का जो एनटीपीसी का फाइनल कट ऑफ रहा था, मैंने पूरे 21 आरआरबी का डाटा यहाँ पर कलेक्ट किया है। देखिए वैसे तो मैंने कोशिश की है कि सारी चीज़ें मैं एक्यूरेट रखूं, जितना डाटा मुझे नेट से मिल पाया मैंने वो कलेक्ट किया है। और यहाँ पर मैंने किस तरह से इसको अरेंज किया है पहले मैं आपको वो समझा देता हूँ। देखिए यहाँ पर मैंने सारी आरआरबी ली है जितने भी आपके जोन है, यूआर, ओबीसी, एससी और एसटी का कट ऑफ मैंने यहाँ पर लिया। अब ये कट ऑफ मैंने इस तरह से अरेंज किया है क्योंकि देखिए सभी जोन में क्या था, आपका पोस्ट वाइज कट ऑफ था। तो मैंने यहाँ पर जो है मैक्सिमम, यानी कि मान लीजिए वहां पर स्टेशन मास्टर की जो कट ऑफ थी वो 83 थी और मिनिमम जिसकी कट ऑफ रही थी वो मैंने यहाँ पर ली है। अब इसके बीच में ही बाकी जितनी भी आपकी पोस्ट है, जैसे मान लिया 83 अगर स्टेशन मास्टर की है और 74 अगर मान लेते हैं गुड्स गार्ड की है, तो बाकी जितनी पोस्ट है वो इन सबके बीच में लाई कर रही थी। तो इस तरह से मैंने एक एवरेज यहाँ पर ले लिया। इससे आपको आइडिया लग जाएगा कि आपके जोन में अगर आपको कोई भी पोस्ट चाहिए तो आपको मैक्सिमम नंबर इतने और मिनिमम नंबर इतने लाने होंगे। इसके बीच में अगर आप लाते हैं तभी आपका सिलेक्शन होगा। साथ ही मैंने जैसा कि आपको बताया पांच फैक्टर पर कट ऑफ बनती है, तो सिर्फ इन मार्क्स को ये मानकर कि इतने ही नंबर पर आपका सिलेक्शन हो जाएगा ऐसा संभव नहीं है। क्वालिटी ऑफ कैंडिडेट्स भी मैटर करते हैं, हर बार क्वालिटी ऑफ कैंडिडेट डिफरेंट होते हैं, अटेंडेंस भी मैटर करती है। तो यहाँ पर कट ऑफ जो है ये आपकी फाइनल कट ऑफ नहीं है, मतलब आप इसको टारगेट ना माने, इसमें कुछ एक्स्ट्रा मार्क्स जोड़ के उसको टारगेट माने। जैसे यहाँ पर 83 था, आप 90 मार्क्स मान के चलिए, क्योंकि देखिए आपको पता है कॉम्पिटिशन बहुत ज्यादा है। बाकी एक आइडिया के लिए मैं आपको बता रहा हूँ, एक सेफ स्कोर के बारे में आपको थोड़ा सा आइडिया यहाँ पर लग जाएगा। बात करते हैं देखिए अहमदाबाद की, बाकी यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट भी आप चाहे तो ले सकते हैं। अहमदाबाद में यूआर का जो कट ऑफ रहा था मैक्सिमम जिस पोस्ट के लिए रहा था वो 83 था और मिनिमम 74 था। ओबीसी का 79 मैक्सिमम था, 73 मिनिमम था। इसी तरह एससी का 82 मैक्सिमम था और 67 मिनिमम किसी भी पोस्ट का था। एसटी की बात करें तो 70 मैक्सिमम था। और अब इस तरह से आप देख सकते हैं अजमेर का यहाँ पर आप देख सकते हैं, उसके बाद इलाहाबाद का भी आप देख सकते हैं, भोपाल है, उसके बाद भुवनेश्वर, बिलासपुर का आप देख सकते हैं, चंडीगढ़, चेन्नई, गोरखपुर, गुवाहाटी, जम्मू, कोलकाता, मालदा, मुंबई, मुजफ्फरपुर, पटना, रांची, सिकंदराबाद, सिलीगुड़ी, तिरुवनंतपुरम और आपका बेंगलोर, ठीक है ना। अब एक एक कट ऑफ मैं आपको पढ़ के बताऊं तो उससे आपका भी टाइम वेस्ट होगा। तो यहाँ पर आप जिस जोन से भी बिलोंग करते हैं वो आप इस लिस्ट में देख सकते हैं, उसमें कम से कम सात आठ नंबर ऐड कर लीजिए और उसको जो है अपना टारगेट बना के आ, कोशिश कीजिए कि उतने मार्क्स आपके आ जाएँ। बाकी यहाँ पर देखिए सभी का जो है वेरी करता है। अब यहाँ पर थोड़ा सा मैं आपको बता देता हूँ कि 2015 में कौन सा जो आपका आरआरबी था वो थोड़ा सेफ रहा था और कौन सा आरआरबी आपका थोड़ा सा डेंजर रहा था। तो देखिए 2015 के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो पांच जोन यहाँ पर लगभग सेफ रहे थे, जिसमें मालदा आरआरबी, मुजफ्फरपुर, चेन्नई, जम्मू आपके थोड़े से सेफ रहे थे। लेकिन जरूरी नहीं है कि इस बार भी आपका सेफ रहे। 2015 का मैं आपको बता रहा हूँ। नॉर्मली देखा गया है कि यहाँ पर कट ऑफ थोड़ी लो ही रहती है, लेकिन जरूरी नहीं है। ये पॉइंट मैं बार बार इसलिए ऐड कर रहा हूँ ताकि आपको जो है ये बातें पता हो। और डेंजर जोन की बात करें तो देखिए जैसे इलाहाबाद है, चंडीगढ़ है, गोरखपुर है, भोपाल, अजमेर, मुंबई, ये सारे हमेशा ही हॉट जोन में रहते हैं, चाहे group d की बात करें चाहे एनटीपीसी की बात करें। तो यहाँ पर आपकी जो कट ऑफ है वो थोड़ी सी हाई जा सकती है। मैं फिर से एक बार आपको रिमाइंड करा दूँ, जो भी मार्क्स मैंने आपको बताए हैं उसमें कम से कम सात से आठ या फिर छह से आठ नंबर ऐड करके ही अपना टारगेट मान के चलें। 120 में से ये नंबर मिले हुए हैं, ये भी मैं आपको बता दूं। और वो फाइनल कट ऑफ है आपका DV वाला, यानी कि उस कट ऑफ पर फाइनल सिलेक्शन स्टूडेंट का हुआ था। उम्मीद करता हूं उस वीडियो से आपको थोड़ी बहुत हेल्प जरूर मिली होगी। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।